सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी हमें हर पल यही समझाते हैं कि हमने ब्रह्म ज्ञान लेने के बाद किसी भी बात का अभिमान नहीं करना है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये मानव के पांच शत्रु हैं, इनसे हमने बचकर रहना है। कहते हैं कि जो अभिमान करता है, अभिमान का सिर हमेशा नीचा ही होता है। हमें कभी भी किसी भी बात का घमंड नहीं करना चाहिए। हमें हर पल सतगुरु निरंकार दातार का शुक्राना करते चले जाना चाहिए कि दातार ने हमें अपने चरणों से जोड़ा है, हमें सेवा सिमरन सत्संग का रास्ता दिखाया है। इस रास्ते पर चलते हुए हम सतगुरु निरंकार दातार साध संगत माँ का हर पल आशीर्वाद लेते जाएं और जो भी हमें सत्संग से सीख मिल रही है, संतों महापुरुषों के हम प्रवचन सुन रहे हैं, इनसे हम सीखते चले जाएं। इन शिक्षाओं को हम अपने जीवन में कर्म रूप में ढालते चले जाएं। आज के जो विचारों का टॉपिक है वो भी यही है कि हमें कभी भी अभिमान नहीं करना चाहिए। अभिमान करने से इंसान पतन की ओर ही जाता है और नम्रता में इंसान ऊंचाइयों की ओर जाता है, वो भक्ति के शिखर पर पहुंच जाता है, भक्ति के रास्ते में वो उन्नति को प्राप्त करता है अगर वो नम्रता में रहता है तो। कहते हैं एक राजा ने अपने राजमहल में बड़ा सुंदर बगीचा लगवाया। वह अपने आप उसकी देखभाल करता था। जो कोई राजा के बगीचे को देखता वह उसकी तारीफ किए बिना ना रहता। बगीचे में अलग-अलग तरह के फूल, फल और पेड़ थे। उनकी भीनी भीनी सुगंध लोगों को प्रभावित करती थी। धीरे धीरे राजा को अपने गुणों व बगीचे की खूबसूरती का अहंकार हो गया। कुछ ही दिनों में राजा ने देखा कि उसके बगीचे में एक छोटा सा पौधा अपने आप उगाया है। राजा को बड़ी हैरानी हुई, किंतु उत्सुकतावश अपने पौधे को उखाड़ा नहीं। वह पौधा बढ़ता रहा और जल्दी ही एक बहुत बड़ा पेड़ बन गया। उस पेड़ पर सुंदर सुंदर फूल लग गए। जो भी उन्हें देखता देखता ही रह जाता। परंतु कुछ ही समय बाद उन फूलों में से इतनी दुर्गंध आने लगी कि लोगों ने उस बगीचे में आना ही बंद कर दिया। राजा ने भी उस दुर्गंध के कारण बगीचे में आना बंद कर दिया। उचित देखभाल की कमी में बगीचे के दूसरे पेड़ भी खराब होने लगे। बगीचे की ऐसी बुरी हालत से दुखी राजा ने उस पेड़ के बारे में सबसे पूछा, परंतु कोई भी इस बारे में कोई जवाब नहीं दे पाया। एक दिन एक संत से राजा की मुलाकात हुई। उसने संत से कहा कि कैसे अपने आप उग आए एक पेड़ ने पूरे बगीचे को ही खराब कर दिया है। संत बोला, राजन, यह अहंकार का जहरीला पेड़ है, इसे लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, यह तो अपने आप ही उगाता है और तेजी से बढ़ता चला जाता है। इसके फूल देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, लेकिन इनमें इतनी दुर्गंध होती है कि यह दूसरे फूलों व पेड़ों को मिट्टी में मिला देता है। जो अहंकार रूपी जहर पेड़ की चपेट में आ जाता है, एक दिन उसकी दशा ऐसी ही हो जाती है जो आपके बगीचे की हुई है। संत की ऐसी बातें सुनकर राजा को अपने अहंकार पर बहुत पश्चाताप हुआ। राजा ने सोच लिया, राजा ने संत की बात को समझ लिया कि वह कभी भी किसी भी बात का अहंकार नहीं करेगा। करने कराने वाला ये सतगुरु निरंकार दातार आप है। अगर हम कोई सेवा करते हैं या हम सत्संग में जाते हैं या सिमरन करते हैं तो हम सतगुरु निरंकार दातार का ही शुक्राना करते चले जाएं कि इन्होंने ही हमें बुद्धि विवेक शक्ति बख्शी है। हमारी तो कोई औकात नहीं है कि हम अपनी मर्जी से हम सेवा सिमरन सत्संग कर पाएं। जब तक सतगुरु की कृपा ना हो, इसकी मर्जी ना हो, हम कुछ नहीं कर सकते। इसके हुक्म के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। जब ये दातार चाहे तभी ये सेवा सिमरन सत्संग भी हो सकती है। इसलिए ये करते हुए हम हर पल सतगुरु का कोटिन कोटिन बार शुक्राना करें कि हे दातार सच्चे बादशाह, आप जी ने ही ये बल बुद्धि विवेक शक्ति दी है। इसी तरह आप जी बल बुद्धि विवेक शक्ति हर एक को देते रहना और सभी को अपने चरणों से जोड़ के रखना। महापुरुष संत जन समझाते हैं कि अगर ऊंची मत ले ले, संतों की मत ले ले तो जीवन की चाल सुंदर हो जाएगी। इसलिए संतों की मति को ऊंची मति कहा गया है। मन नीवा मत ऊंची, कि ऊंची मत ने को धारण कर ले, साकत का संग नहीं संतों महापुरुषों का संग कर ले। साकत की मत तो विनाश का कारण होती है। अक्सर होता भी यही है कि इंसान बुरे काम को उठ खलोया, नाम की बेला पै पै सोया, कि बुराई की तरफ तो इंसान बढ़ता जाता है। अगर इंसान को भटकने से रोकते हैं तो एकदम से उदाहरण दे देगा कि वो कर रहा है तो मैं क्यों ना करूं, तो तुझे बस वो ही उदाहरण नजर आता है। क्या कभी तूने यह कहा है कि वो इतना विनम्र है तो मैं भी विनम्र बनूं। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज अपने विचारों द्वारा हमें समझाते हैं कि हमने हमेशा विनम्र बन के रहना है। हमने किसी की तरफ देखकर हमने वो काम नहीं करना है। अगर कोई गलत काम कर रहा है तो हम उसको देखकर गलत काम नहीं करने लग जाएंगे। हमने अपने सतगुरु की मत से चलना है और हमने सोच विचार कर अच्छे ही कर्म करते चले जाना है। अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो हम उससे शिक्षा ले लें कि हमने नेकियां अच्छाइयाँ ही करते चले जाना है। सतगुरु बाबा जी समझाते हैं इस संसार में अच्छाइयों वाले, नेकियों वाले, प्रेम करुणा वाले, विनम्रता वाले भी तो हैं। कभी कह ले कि उन्होंने किया तो मैं भी करूं। हम अच्छे कामों की रीस नहीं करते, हम बुरे कामों की तरफ भागते हैं। इस प्रकार एग्जाम्पल देकर हमें संसार में भक्तों के, महापुरुषों, संतों के जीवन में ये बातें हमें सुनने को मिलती हैं। हमें समझाया जाता है कि संतों महापुरुषों की जो चाल होती है वो संतों वाली होती है। यह प्रमाणित हम अपने ही जीवन से करते हैं कि किस प्रकार हमारे मनों में वो भावनाएं घर कर गई हैं या नहीं। अगर साकत वाली प्रवृत्ति है तो फिर तो वही बात, ये भगवान श्री कृष्ण जी कहाँ चाहते थे कि युद्ध हो जाए। उन्होंने तो पूरा पूरा समझाया कौरवों को, दुर्योधन को। उन्होंने एक एक भाई को केवल एक एक गांव देकर झगड़ा निपटाने की बात कही। अगर युद्ध का इतना ध्यान होता तो सीधा ही कह देते कि उठा लो हथियार, लेकिन वहाँ सज्जन मति नहीं थी। ये नहीं जानते कि भलाई किसमें है, बुराई किसमें है, इसलिए आगे से कह रहे हैं कि पांच गांव की क्या बात करते हो, हम एक सुई की नोक जितना स्थान भी नहीं देंगे। मतलब कि संत की मत को धारण ही नहीं किया कौरवों ने, तो फिर जो सिलसिला बना उससे कहाँ छुटकारा होने वाला था। कहने का भाव यही है कि संत की मत संवारती है। एग्जाम्पल कई बार हमें सुनने को भी मिला कि नदी के किनारे पर एक लंबा पेड़ था, वो तेज आंधी में यूं गिरा कि उसके ऊपर का हिस्सा नदी के दूसरे किनारे पे जा टिका और वह पेड़ एक पुल का रूप बन गया। उधर से एक बकरी चढ़ी उस पेड़ के ऊपर पार जाने के लिए और इधर से भी एक बकरी चली। बीच में दोनों ही आमने सामने थी। पेड़ की चौड़ाई इतनी थी नहीं, एक समय पर एक ही निकल सकती थी। तो दोनों ने आपस में सींग उलझा लिए। वो कहे कि पहले मैंने कदम रखा है इस पुल के ऊपर, दूसरी कहे कि मैंने कि पहले मैंने कदम रखा है इस पुल के ऊपर। इस झगड़े में दोनों ही पानी में गिर गई। बहाव उनको बहा कर ले गया और उन दोनों का ही अंत हो गया। थोड़ी देर के बाद फिर वही दृश्य है, दोनों तरफ से एक एक बकरी उस पुल के ऊपर चढ़ी, बीच में जाकर एक दूसरे से कहने लगी कि मैं पहले यहाँ आई, तू हट जा। दूसरी ने कहा कि दोनों का मकसद तो है पार होना, इस नदी से हम पार हो जाएं, मैं बैठ जाती हूँ, तुम मेरे ऊपर से गुजर जाओ। वो बैठ गई और दूसरी सामने वाली बकरी उसके ऊपर से गुजर कर पार हो गई और जो बकरी बैठी थी उसके बाद वह भी पार हो गई। अब दोनों की बात बन गई, दोनों का ही जीवन संवर गया। इसलिए अभिमान ना करने की बात हमेशा महापुरुषों ने की है कि मत कर तू अभिमान रे बंदे, मत कर तू अभिमान। अभिमान मत कर, ना तन का, ना धन का, ना विद्वता का, ना हुकूमतों का, किसी चीज का भी मान नहीं करना है। मान मुनि मुनिवर गले, मान सबे को खाए। मान अगर ऋषि मुनियों को भी हो जाए तब भी यह पतन का कारण बनता है। इसलिए अहंकार नहीं करना है। हे इंसान, तूने विनम्रता को धारण करना है। विनम्रता वालों ने ही हमेशा ऊंचाइयों को पाया है। संतों का संग और उनकी मति को जो भी धारण कर लेता है वो अपना उद्धार कर लेता है। इसलिए महापुरुषों के वचन हम लगातार पढ़ते हैं। गगन चढ़े रज पवन परसंगा, कीचियो मिले नीच जल संगा। पवन का संग, हवा का संग मिला तो आसमानों को वो मिट्टी छू गई जो पाँव के नीचे रोंदी जा रही थी। दूसरी तरफ उसी मिट्टी को पानी का संग मिला तो वो कीचड़ बन गई।
एक संग आसमानों तक ले गया और दूसरा संग ने कीचड़ बना दिया। इस प्रकार हमारे लिए एक संग कल्याणकारी होता है और एक संग विनाशकारी होता है। महापुरुष संत जन यही प्रेरणा देते हैं कि हमने संतों का संग करना है, हमने संतों की मति को धारण करना है कि वाकई ही हमारा रुतबा ऊंचा है, हम हीरे की तरह हैं, कहने की जरूरत नहीं होती। जैसे रहीम जी के वचन कि रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। हीरे के गुण हैं, उन गुणों ने ही उसको कीमती बनाया है। इसी प्रकार भगत प्रवृत्ति, संत प्रवृत्ति, सज्जन प्रवृत्ति ने भगत की कीमत को बढ़ाया है। कहने की जरूरत नहीं पड़ती, उनके गुण, उनकी भावनाएं, उनकी चाल ने ही उनका रुतबा ऊंचा बना दिया। वो गुण और चाल संतों के दिशा निर्देशों का पालन करने के कारण ही तो बना। ऐसी भावनाएं बनी, इसलिए रुतबा बुलंद हो गया। कहने का भाव यही है कि संतों, भक्तों, महापुरुषों, संत जनों ने इसलिए हर मानव को यही संदेश दिया है ताकि इंसान अपना जीवन संवार ले। सबसे बड़ा लक्ष्य हमारे जीवन का कि हम इस शरीर में आए हैं, इसको पाकर हमने आत्मा का कल्याण करना है, आत्मा को मुक्ति देनी है। आत्मा पहले भी आवागमन के बंधनों में रही और अमोलक जन्म पाया। यह जो छोटा सा पड़ाव मिला, इस छोटे से पड़ाव में ही हमने अपनी आत्मा का कल्याण करना है। संतों का संग करने के कारण दूसरा लाभ, जैसे कहा कि जीवन जीने का सलीका मिल जाता है, जिसका कोई महत्व नहीं है, वरना धरती पर बोझ माने जाते हैं। इससे ज़्यादा और की कोई कीमत नहीं डाली जाती ऐसे जीवन की, जो कि अज्ञानता के अंधकार में रहकर तय किया जाता है। दुर्मति, दुर्भावनाओं से युक्त होकर जो चाल चली जाती है वो हमें कलंकित करती है। दुनियादारी और दुनिया में भी हम जीते हैं तो वहाँ भी हम चुनते हैं उस बात को जिससे कुछ भला हो या कुछ लाभ मिलने वाला हो। लेकिन अक्सर हम वो रास्ते चुन लेते हैं, खुद गर्जियों के ऊपर आधारित होते हैं। लेकिन यहाँ जो चुनने की बात हो रही है, बहुत कुछ दांव पर लगा हुआ है। केवल जीवन काल ही नहीं लगा हुआ है, बल्कि यह आत्मा जिसकी कोई उम्र की सीमा नहीं है, इसको भी हम दाव पर लगाते जा रहे हैं। फिर वही बात कि हमने वहाँ नासमझी का प्रूफ दिया। वास्तव में विवेक पूर्ण जो चुना जाता है वही कल्याणकारी होता है, और चुनने के लिए भी वही कि बिन सत्संग विवेक ना हुई, बिना संतों महापुरुषों का संग किए बिना विवेक बुद्धि प्राप्त नहीं होती है। इसलिए हमें सतगुरु समझाते हैं कि हमने संतों वाली मत को धारण करके अपना लोक सुखी और परलोक सुहेला करना है। ऐथे मिलन वड्याइयां दरगाह मोख द्वार। संतों महापुरुषों का संग करने से संसार में भी संसार में भी इज्जत मान मिलता है और आगे भी फिर इस आत्मा की मुक्ति हो जाती है। साध संगत जी, कितना सुंदर हमें सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने अपने विचारों द्वारा समझाया है कि हमने संतों की मत को धारण करके अपने जीवन को संवारते चले जाना है। इन बातों को हमने कर्म रूप में ढालना है, इन शिक्षाओं को हमने कल्याणकारी बनाना है। अपने जीवन का उद्धार तो करना ही है, औरों को भी प्रेरणा देकर उनका भी जीवन सुखी बनाने की कोशिश करनी है। आज संगत जी विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना, आगे के लिए शुद्ध विचार करने की क्षमता बख्शना। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.